नमस्कार, मैं जनवक्ता शिवम गौतम। खबर आ रही है Jammu Kashmir से, जहां पर एक बहुत बड़ा फैसला हुआ, तीन सौ सत्तर पैंतीस से हटाई गया और उसके बाद उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन का सबसे बड़ी खुशखबरी आज Gorkha समुदाय के लोगों को और उन लोगों को जो पाकिस्तान से आए थे या फिर उन लोगों को जो दलित समुदाय के थे जो पाकिस्तान से आए थे या पंजाब से आकर वहाँ बसे थे, लेकिन इन सभी के पास वहाँ का मूल स्थान निवास प्रमाण पत्र नहीं था। और जब तीन सौ सत्तर पैंतीस से हटाई गई उसके बाद उन्हें उम्मीद जगी थी और इसको लेकर अब बड़ी खबर आ रही कि अब तक छियासठ सौ लोगों को ऐसे प्रमाण पत्र जारी कर दिए गए और करीब करीब पैंतीस हजार के करीब अभी फॉर्म पेंडिंग पड़े हुए हैं और इसको लेकर बड़ा काम चल रहा है। डेढ़ लाख के करीब Gorkha समुदाय के लोग हैं जो Jammu Kashmir में रहते हैं, भारतीय सेना में काम करते हैं, लेकिन उनके पास ये अधिकार नहीं था कि वो Jammu Kashmir में ज़मीनें खरीद सकें या फिर नौकरियों में आवेदन कर सकें। हालांकि वो वोट दे सकते थे। और दूसरी तरफ अगर पाकिस्तान से आए हुए शरणार्थियों की बात की जाए तो उनकी संख्या आठ लाख से ज़्यादा थी। वो लोग भी ऐसा नहीं कर सकते थे जिनमें ज़्यादातर दलित समुदाय के लोग थे। और तीसरे वो लोग थे जो कि पंजाब से आकर उन्हें बसाया गया था सफाई कर्मियों के तौर पर, लेकिन उनको भी अधिकार नहीं दिया गया था। इसको लेकर आज Gorkha एक पूर्व सैनिक ने बड़े ही मार्मिक तौर पर बताया कि किस तरीके से वो इस देश की सेवा में जुटे रहे और राजा हरि सिंह की सेना में उनके पिताजी थे, बाद में भारतीय सेना में उन्होंने हवलदार के रूप में काम किया और उनका छोटा भाई लेफ्टिनेंट के तौर पर भारतीय सेना में है, लेकिन आज तक उनके पास यहाँ का मूल निवास प्रमाण पत्र नहीं था। लेकिन अब इस सरकार ने जो ये फैसला लिया है उसके बाद अब उनके पास मूल निवास प्रमाण पत्र होगा। उनका जो बेटा है जो एमबीए कर चुका है, अब वो Jammu Kashmir की सरकार में नौकरी के लिए आवेदन कर सकेगा। ये एक व्यक्ति की कहानी है। ऐसे लाखों लोग थे जो कि आस लगाए बैठे थे, लेकिन वहाँ ऐसा कुछ नहीं हो पाता था क्योंकि जिस तरीके का कानून बना दिया गया था, संविधान में जो विशेष दर्जा दे दिया गया था Jammu Kashmir को, और विशेष दर्जा भी विशेष लोगों के लिए ही था, वहाँ रहने वाले सभी लोगों के लिए नहीं था। इसको लेकर केंद्र सरकार ने जब तीन सौ सत्तर पैंतीस से हटाया और उसके बाद Jammu Kashmir के प्रशासन ने एक बड़ा फैसला लिया और उस फैसले में यह कहा गया कि अगर कोई जो तहसीलदार के लेवल पर ये सर्टिफिकेट जारी होंगे और अगर कोई तहसीलदार पंद्रह दिन के अंदर ऐसा सर्टिफिकेट जारी करने में असफल रहता है तो उसको पचास हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। जिसके बाद ये जल्दी से जल्दी इस प्रक्रिया को निपटाने में सभी तहसीलदार लगे हुए हैं। रोज आवेदन आ रहे हैं, आवेदनों की संख्या बहुत है और जिस जो आदेश था उसमें स्पष्ट कर दिया गया है कि पंद्रह दिन के अंदर इसको सर्टिफिकेट जारी करना पड़ेगा। किन लोगों को सर्टिफिकेट दिए जाएंगे उसको लेकर भी बात कर लेते हैं। जो लोग Jammu Kashmir में पंद्रह साल से ज़्यादा समय से रह रहे हैं उनको ये सर्टिफिकेट मिल जाएगा, उनके बच्चों को ये मिलेगा। जो कश्मीरी लोग हैं जो देश से देश के विभिन्न हिस्सों में Kashmir से जाकर बस गए हैं उनको भी ये सर्टिफिकेट मिलेगा। उसके अलावा उन लोगों के बच्चों को भी मिलेगा जो पंद्रह साल से ज़्यादा समय से Jammu Kashmir में रह रहे हैं। और साथ ही साथ केंद्र सरकार के जो कर्मचारी हैं उनको भी मिलेगा और Jammu Kashmir की जो यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में काम कर रहे हैं लोग उनके बच्चों को भी और उन लोगों को भी ये सर्टिफिकेट मिलेगा, मूल निवास प्रमाण पत्र मिलेगा। इसके अलावा जो कोई व्यक्ति अगर Jammu Kashmir में जो भी बच्चा स्टडी करता है सात साल हो या या फिर वह टेंथ और बारहवीं करता है तो उसको भी ये सर्टिफिकेट मिलेगा। और इसके लिए दो तरीके हैं अप्लाई करने के, एक तो तहसीलदार के कार्यालय में हो सकता है या फिर ऑनलाइन भी इसको जारी किया जा सकता है। तो इस तरीके से ये जो फैसला था उसका सीधे तौर पर जो प्रभावित या जिनको ज़्यादा बेनिफिट हुआ उसमें सबसे पहले आते हैं भारतीय सेना के वो जवान जो कि Gorkha मूल के थे और Jammu Kashmir में आकर बस गए थे, सेना में काम करते रहे, लेकिन उनके साथ ये भेदभाव होता रहा। और अब उनके Jammu Kashmir में बसने की वजह से वो जो एक मांग की जा रही थी कि Jammu Kashmir में जो स्थितियां आतंकवादी पैदा करते हैं या उनको स्लीपर सेल के तौर पर स्थानीय लोग मदद करते हैं, उसके लिए एक सुझाव दिया जाता था कि पूर्व सैनिकों को वहाँ बसाया जाना चाहिए। तो निश्चित तौर पर ये जो एक मूल निवास प्रमाण पत्र जारी हो रहे हैं उसके आधार पर ये जो भारतीय सेना के पूर्व कर्मचारी हैं, पूर्व सैनिक हैं, ये अब Jammu Kashmir में कहीं भी ज़मीन लेकर बस सकते हैं और एक तरीके से भारत की सुरक्षा को और ज़्यादा मजबूत कर सकते हैं। साथ ही साथ वो दूसरी तरीके की नौकरी कर सकते हैं, उनके बच्चे भी Jammu Kashmir सरकार में नौकरी कर सकते हैं। तो इससे कम से कम 15 से 20 लाख लोगों को इसमें फ़ायदा होगा, जिसमें एक तो पूर्व सैनिकों का बड़ा समुदाय है, उसके अलावा जो उससे बड़ा समुदाय है वो है उन दलितों का जो पाकिस्तान से आकर Jammu Kashmir में बसे थे, शरणार्थी के तौर पर रहे थे, लेकिन उनके साथ मूल निवास प्रमाण पत्र के आधार पर भेदभाव हो रहा था। उन्हें भारत का नागरिक तो मान लिया गया था, लेकिन Jammu Kashmir का नागरिक भी नहीं माना जाता था। उनके साथ तो इतना बड़ा भेदभाव होता था कि उनको असेंबली के लिए वोट करने का भी अधिकार नहीं था। इसी बात को लेकर मोदी सरकार ने इतना बड़ा फैसला लिया और उस फैसले के आते ही इन सभी लोगों में एक खुशी की लहर थी और उन्हें उम्मीद थी, जैसा कि Gorkha सैनिकों के जो पूर्व सैनिक हैं उनके परिवार वालों ने कहा कि हमने तो उम्मीद छोड़ दी थी क्योंकि हम इस बारे में कोशिश करते थे लेकिन वो सारी कोशिशें बेकार जाती थी और हमें नहीं लगता था कि इस जन्म में हमारा ये सपना पूरा हो पाएगा कि हम अपने आप को Jammu Kashmir का मूल निवासी किसी तरीके से प्रमाणित कर पाएंगे। आज उन सभी के चेहरों पर खुशी है, आज उन सभी के पास उम्मीद की एक किरण जगी है और उन्हें ऐसा लगता है कि अब उनके जो Jammu Kashmir में घर बनाने का सपना है वो भी पूरा होगा, ज़मीन खरीदने का, खेती करने का सपना भी पूरा होगा और उनके बच्चे भी Jammu Kashmir सरकार में पदों पर जा सकेंगे, बड़े पदों पर जा सकेंगे, छोटे पदों पर जा सकेंगे, यानी कि Jammu Kashmir सरकार की नौकरियां कर चुके कर सकेंगे, जिसको कि अब एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। इससे सबसे बड़ी दिक्कत उन लोगों को है जो अलगाववाद की राजनीति किया करते थे और जो ये मानकर चलते थे कि Jammu Kashmir में वोट देने का अधिकार केवल उन्हीं लोगों को है जो विशेष समुदाय से संबंध रखते हैं या फिर उसकी कृपा पात्र हैं।
सीधे तौर पर इस बात को लेकर पूरे देश में आलोचना होती थी, लेकिन जो विपक्ष की राजनीति थी और दलित की राजनीति करने वाले लोग भी कभी इस बात को मुद्दा नहीं बनाते थे कि इतनी बड़ी संख्या में जो दलित लोग हैं उनको Jammu Kashmir में मूल निवासी भी नहीं माना जाता है। ना ही वो लोग इस पर सवाल उठाते थे जो कि भारतीय सैनिकों के लिए काम करने की बात करते हैं, उनके अधिकारों की बात करते हैं, उनके लिए लड़ने की बात करते हैं। उन्होंने भी कभी ये नहीं कहा कि जो पूर्व सैनिक हैं उन्हें Jammu Kashmir में क्यों नहीं मूल निवास प्रमाण पत्र दिया जाता है, जबकि वो डेढ़ सौ सालों से Jammu Kashmir में रह रहे हैं। दरअसल जो ज़्यादातर Gorkha हैं उनको नेपाल से राजा हरि सिंह के जो पूर्वज थे उन्होंने बुलाया था और उनको बुलाकर बसाया गया था क्योंकि उन्हें सेना में रखा गया था। बाद में जब भारत सरकार में विलय हुआ Jammu Kashmir का, उसके बाद भी इन लोगों को सेना में रखा गया। उसके बावजूद इतनी भारी संख्या में होने के बावजूद इन लोगों के साथ ऐसा भेदभाव होता रहा और उनसे सेवाएं तो ली गई लेकिन उन्हें अधिकार नहीं दिए गए। और इसी बात का जिक्र भारत के प्रधानमंत्री ने, भारत के गृह मंत्री ने उस दिन किया था जब 370 और 35 ए हटाने की बात कही थी। उन्होंने एक बहुत बड़ी बात की थी कि इस 35 ए और 370 हटाने की वजह से Jammu Kashmir में रहने वाले उन सभी भारतवासियों को भारतीय संविधान द्वारा दिए गए सभी मौलिक अधिकार पूरी तरीके से मिलेंगे, सभी अधिकार पूरी तरह से मिलेंगे और भारत में लागू होने वाले सैकड़ों कानून जो Jammu Kashmir में लागू नहीं थे उनका वो पूरी तरीके से उपभोग कर पाएंगे, उसका फ़ायदा उठा पाएंगे। उसका अब सीधे तौर पर जो प्रैक्टिकल सामने आया है, जो उसका सदुपयोग सामने आया है, उससे लोगों को अब ये विश्वास हो जाएगा कि निश्चित तौर पर 35 ए और 370 ए ऐसे कानून थे जिन्हें बहुत पहले हट जाना चाहिए था, लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी की जो घिनौनी राजनीति थी, जो एक आपस का इनका गठबंधन था कि इन्हें सत्ता की मलाई चाटनी थी, वहाँ के जो पैसा था उसको लूटना था और जनता को गुमराह करके रखना था, दूसरी तरफ आतंकवाद को बढ़ावा देना था, इन सभी बातों पर भी विराम लगा और एक तीर से मोदी सरकार ने इतना बड़ा काम कर दिया, लाखों लोगों के अधिकारों को बहाल कर दिया गया और जिनके साथ भेदभाव किया जाता था, सरकार की जो पुरानी नीति थी, ढुलमुल नीतियाँ थी, उसकी वजह से भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलता था और उसी वजह से Jammu Kashmir भारत का एक अभिन्न हिस्सा होते हुए भी उसे एक अलग तरीके से देखने की जो परंपरा थी सरकारी तौर पर वो रही थी। लेकिन ये सारी चीज़ें उस दिन बदल गई और उन्हीं का असर है कि आज Gorkha भी खुश नज़र आ रहे हैं, वो दलित भी खुश नज़र आ रहे हैं, वो महिलाएं भी खुश नज़र आ रही हैं जो Jammu Kashmir से बाहर शादी कर लिया करती थी, उन महिलाओं को भी, उन बेटियों को भी मूल निवास प्रमाण पत्र उनका निरस्त हो जाता था, उनके बच्चों को नहीं मिलता था, क्योंकि ये उस विशेष धारा में था जिसको मोदी सरकार ने एक झटके में हटा दिया और पूरे देश के साथ Jammu Kashmir को भी भारत का अभिन्न अंग होने से जो एक रोका गया था Congress की नीतियों की वजह से, पूरी तरीके से उस बंधन को भी दूर कर दिया। इसको लेकर तमाम लोगों में खुशी की लहर है और लोग इसको बहुत ही ज़्यादा गीली आंखों के साथ इसको बताते हुए नजर आ रहे हैं। चाहे अड़सठ वर्षीय प्रेम बहादुर हों जो ये कहते हैं कि हमने तो उम्मीद छोड़ दी थी, हमें पता नहीं था कि हम ऐसे ही मर जाएंगे, हमारे बच्चों का क्या होगा, उनको अधिकार मिलेगा कि नहीं मिलेगा, हम अपनी ज़मीन लेकर अपना घर बना पाएंगे या नहीं बना पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें जैसा कि कहा गया था, मोदी सरकार जब दोबारा आई थी तो मोदी ने एक ही बात कही थी कि मैं उन लोगों के लिए काम करना चाहता हूँ जिनके लिए आज तक किसी ने काम नहीं किया है। और ये भी एक उसी तरीके का नमूना है जिस तरीके से मोदी सरकार ने उन घरों में बिजली पहुंचाई जो बिजली की उम्मीद कभी कर ही नहीं पाए थे, उन घरों में गैस पहुंचाई जिन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि वो भी कभी गैस के चूल्हे पर खाना बना पाएंगे, उन झोपड़ियों के सामने भी शौचालय बना दिए मोदी सरकार ने जो उम्मीद भी नहीं करते थे कि कभी शौचालय का उपयोग करने की किस्मत उनकी होगी। तो निश्चित तौर पर ये विकास का एक नई सोच मोदी लेकर आए थे, उसी का नतीजा है कि आज Jammu Kashmir के सभी नागरिक समान रूप से मूल अधिकारों का, अपने जो राजनीतिक अधिकार हैं, अपने जो सभी अधिकार हैं, उनका उपयोग कर पा रहे हैं और उसके द्वारा भारत माता की सेवा करने के लिए उनको ज़्यादा से ज़्यादा मौके भी मिल रहे हैं। निश्चित तौर पर ये जो कड़ा कानून देखने में लगता है कि पंद्रह दिन के अंदर अगर तहसीलदार उसको नहीं निपटाता है, उसकी वजह ये है कि इसकी वजह से कहीं पेंडिंग ना चली जाए चीज़ें, कहीं ऐसा ना हो कि आवेदन आते रहे और सरकारी लाल फीताशाही चलती रहे। तो इसीलिए Jammu Kashmir प्रशासन ने ये आदेश जारी किया कि अगर कोई भी तहसीलदार इसको पंद्रह दिन में सर्टिफिकेट जारी नहीं करता है तो उस पर पचास हज़ार रुपये का जुर्माना होगा। और यही वजह है कि सभी तहसीलदार इस पूरे मामले को बहुत ज़्यादा युद्ध स्तर पर कर रहे हैं और जल्दी से जल्दी लोगों को मूल निवास प्रमाण पत्र निर्गत करने की कोशिश की जा रही है। जय हिंद, जय भारत।